अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं आपके लिए लाई हूँ chilli chicken kadayi की रेसिपी। मैंने चिली चिकन को देसी अंदाज़ में बनाया था। मेरे घर पे सबको ये बहुत अच्छी लगी, तो मैंने सोचा क्यों ना ये रेसिपी आप लोगों के साथ भी शेयर की जाए। सबसे पहले मैंने तेल गरम कर लिया था और इसमें मैं चिकन को कर लूँगी डीप फ्राई। आप चाहें तो बोनलेस चिकन भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने लगभग दो केजी का चिकन लिया था। चिकन जो है ये फ्राई हो गया है। अब हम चिकन को निकाल लेंगे तेल से। एक्स्ट्रा ऑयल भी मैंने निकाल लिया है और बचे हुए तेल में मैं कर लूँगी प्याज को फ्राई। प्याज मैंने फाइनली चॉप कर लिया था। प्याज हो गया है सॉफ्ट। अब मैं इसमें ऐड कर लूँगी अदरक और लहसुन का पेस्ट एक चम्मच। इसे भी दो से तीन सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टमाटो प्यूरी। चिकन की साइज़ के हिसाब से आप प्याज और टमाटर की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर लें। दो से तीन मिनट पकाने के बाद अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ज़ीरा एक चम्मच, लाल मिर्ची का पाउडर दो चम्मच, चिकन मसाला एक चम्मच, फेनल सीड पाउडर एक चम्मच, हल्दी आधा चम्मच, गरम मसाला एक चम्मच और मसाले को दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। इस मसाले ने तेल छोड़ना स्टार्ट कर लिया है, मतलब कि ये रेडी हो गया है। मैंने इसमें नमक ऐड कर लिया है, कैप्सिकम, प्याज जिन्हें मैंने बड़ा बड़ा कट कर लिया था, चिली सॉस ये फोर टेबलस्पून है, टमाटो केचप थ्री टेबलस्पून है। इसे हमने थोड़ा सा पका लिया पहले। अब मैंने इसमें ऐड कर लिया है फ्राई किया हुआ चिकन। आधा ग्लास पानी जाएगा इसमें और इसे हम पका लेंगे।